तो आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एडबा पूरा होलसल में कितने रुपे में पड़ता है अगर आपका कोई दुकान है या फिर कोई दुकान आप खोलना चाहते हैं अगर आपका कोई जनरल इस्टोर है तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लेज वीडिय आपको कोई दुकान है या फिर कोई दुकान खोलना चाहते है क्योंकि में जितना वी एटियो बना रहा हूँ उसके बाद में बताता हूं कि होलसल में आप इसे खरीदेंगे पैन्यसोनिक का से तो के तने रुपे में पड़ेगा तो देखे अब आपको सबसे पहले माने दिखा देता हूं कि इसमें सेल कौन सा होता है तो देखे फ्रेंट्स कुछ इस तरह से इसमें फिल किया रहाता है तो आपको मैं एक लरी निकाल करके दिखा देता हूं इसमें टोटल दसपीस फिस होता है मतलब एक लरी में दसपीस होता है आपको थोड़ normal होना याणि तो देंदल है और इस तरह से आपको इसमें दस बंडल मिल जाते हैdenा देखना दो तीन चार संसाल होना फंच ऋन सब्सरे बंतने का यानी हमत भी बंडल है यानि 100 जेल है इसमें और आपको पूरा हलसल प्राइज अगर आप एजन्सी से खरीद तो आपको टोटल फिक्स प्राइज पांच सो रुपे पड़ेगा अगर आप एजन्सी से इसे लेते हैं अगर आप कहीं से जैसे कटिंग का माल लेते हैं तो आपको 490 रुपे तक मील ज जाता है और दूसरा निपो का भी आता है अगर दूसरी क्वाल्टी का लिंग तो 480 रुपे तक मिल जाता है क्योंकि फ्रेंट्स वो सब सेल थोड़ा लो क्वाल्टी की होते बटे पैनासोनिक का बहुती बेस्ट क्वाल्टी का सेल है और एक एवरेडी का भी सेल बहुती अगर आप इसे 500 रुपे में लाते है तो एक पिसका पड़ जाएगा पचास रुपे पड़ेगा और अगर दुकान है तो आप इसे कितनी रुपे में बेचेंगे यहां पर अब एक डाउट रहा गया तो देखी फ्रेंट्स अगर आपका होल्सिल का दुकान है तो आप 5 र रुपे में एक पत्ता को बेचना होगा तो देखी फ्रेंट्स यहां पर अगर आप 55 रुपे में बेच रहे हैं तो अगला जो छोटा दुकान दार है खोल करके माली एक सेल किसी को देना है तो कितने रुपे में देगा तो देखी फ्रेंट्स एक सेल का प्राइज होता है तो आपको यहां पर 50 रुपे का फायदा हो जाएगा पूरा एक डबा बेचने पर सो फ्रेंड्स अब आप लोगों को पूरा अच्छा से समझ में आ गया होगा कि एक बंडल यानि एक गत्ता सेल कितने रुपे में मिलता है तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नेट अपिक के साथ तक के लिए गुड़ मैं टेक के रहा हुआ